हेलो सुजेंग नियूस में आपका स्वागत है और आज आप सभी लोगों को मैं टॉप एड इंपॉर्टन टिप्स देने वाला हूँ जिसके थुरू आप अपने एंड्रोइड स्मार्टफोन की बैटरी लाइफ को इंप्रूवड कर सकते हैं जी हां ये वीडियो पूरा देखने से परे मैं आपसे रेक्मेंड करता हूँ कि इसके पहले मैं इन्हें बैटरी चार्जिंग टिप वाला वीडियो बनाया था वो वीड़ू ज़रूर से देखना वहां पर मैं आपको बताया हो कि양 JOE आपने फोन को कैसे सही तरीके से चार्ज क्या होता है दोस्तों कि हमारे फोन की बैटरी लाइफ ना बहुत जल्दी ड्रेन होती है हमें बहुत सारे काम करने होते है एक फोन में और जैसे हम बैटरी लाइफ एक्सपेट करते हैं वैसा वो होता नहीं है लेकिन क्या है दोस्तों कि कुछ-कुछ चीजे ऐसी है जिससे आप अपने फोन की battery life को बढ़ा सकते बहुत सारे ऐसी चोटी चोटी चीज़े जो background में आपके फोन में चलते रहती है जिनको आप turn off कर सकते और उसके through ही दोस्तों आप अपने फोन की battery life को improve कर सकते अब सबसे पहला जो tip है दोस्तों वो यह कि यह बहुत common है और ज्यादतर सब यही करते हैं और बहुत सारे लोगों को फिलाल के लिए इसके बारे में नहीं पता है आपके फोन में आप Wi-Fi, NFC, Bluetooth, GPS वगएरा का इस्तमाल करते हैं लेकिन काविस सारा लोग ऐसे होते हैं जो जब इस्तमाल कर लेते हैं उसके बाद भी इन सारे चीज़ों को on रखते हैं देखी यह क्या करते हैं यह background में चलते ही रहते हैं चलते ही और यह आपकी फोन की battery को बहुत ज्यादा consume करते हैं आपका काम हो जाता है Wi-Fi का या NFC का या Bluetooth का तो आप उसको on मत रखिए इन सब को off कर दीजिए उसमें आपकी battery life improved होगी यह चीज़ ध्यान रखना क्योंकि काविस सारा लोग आज भी यह mistake करते हैं यह आपको समझना पड़ेगा दूसरे चीज़ यह दोस्तों कि आपके फोन में आपका जो location होता है वो हमेशा से on रहता है आप settings में गर जाएंगे तो location mode आप देखेंगे आपको अलग लग तरीकी के options वहाँ पर मिलते हैं यह क्या करता है कि background के अंदर आपके फोन की location होती है उसको track करता है और obviously जब यह ज़्यादा battery consume करता है यह आपको मैं अभी भी समझा रहा हूँ यह बहुत ज़्यादा battery drain करता है तो location mode को off कर दीजिए जब काम हो तो ही इसका इसका इस्तेमाल करीए उसके बाद दोस्तों आपके phone में आपको vibration का भी feature मिलता है आप जब keyboard बे type करते है यह फोन आता है तो vibrate ह आपको पता है यह जो vibration जो motor अपकी phone में जो आपको haptic feedback देता है इसके वज़े से भी आपकी phone की battery drain होती है जी हाँ यहाँ यहाँ पर अगर आप खुछ जाके search करेगी research करेगी तो आपको पता चलेगा vibration की वज़े से भी आपकी phone की battery drain होती है देकि बहुत सारे लोगों को साफ ही अच्छी दोस्तों आप जब भी अपना phone इस्तेमाल करते हैं और जब lock screen mode में डालके उसको रख देते हैं तो आप अपने phone के अंदर रखने से पहले सारे apps को ना kill कर दीजिए background से सारे apps को निकाल दीजिए उसके बाद आप अपने phone को रखिए क्योंकि वो background में चलता जो तो सारे apps को पीछे से kill कर दीजिए जितने हो सके चीज़ों को बंद कर दीजिए रखने के बाद आपके phone में battery अच्छी रहेगी यह एक अच्छी tip है अब यह जो tip है specially उन लोगों को ज़्यादा help करेगी जिनके पास AMOLED display वाला smartphone है देखिए AMOLED display की एक खासियत ही है कि इन में जो pixels होते हर जो pixels होते वो individual backlight होते और आप क्या कर सकते अगर आप डार्क मोड का या फिर आप यहाँ पर रहो डाक वालपेपर का इस्तेमाल करते हैं तो जो AMOLED display होते है वो individual pixels को ना डिजेबल कर सकते हैं, इनकी एक शमता होती, तो आप क्या कर सकते हैं, इसका फाइदा उठाइए, डाक मोड का और डाक वार्पेपर का इस्तेमाल करें, इससे आपकी फोन के ना बैटरी लाइफ बहुत जादा इंप्रूवड होगी, वैसे दोस्तों हम बहुत सारे एप्स का इस्तेमाल करते हैं, और इनमें majority ऑफ दो जो एप्स होते हैं, वो आपके फोन में बैग्राउंड में चलते रहते हैं, और उसके साथ में आपके डेटा का भी इस्तेमाल करते हैं, जब आपका डेटा वो लोग कंज्यूम कर रहें, इन अदर वर्ड वो आपकी बैटरी को भ कर सकते हैं, इस तरीके से आप उनको रोक सकते हैं, बैगराउंड में वो आपका डेटा कंज्यूम नहीं करेगा और आप अपनी बैटरी लाइफ को भी इंप्रूफ कर सकते हैं, उसके बाद दोस्तों काफिस सारो लोग अपने फोन के अंदर ब्राइटनेस को पुरा फुल कर देते हैं और इस्तमाल करते हैं, फिर आप चाहे वो मूवी देखिए, गेम के लिए नॉर्मल भी काम करिए, आप अपने फोन के डिस्पले की ब्राइटनेस को अगर इकदम बढ़ा देते हैं, तो आपकी बैटरी को कंज्यूम करेगा और ये बहुत ज्यादा कंज्यूम करता है, कभी-कभी आप जब बाहर चले जाते हैं, तो इन चीज़ों को बंद कर दीजी, आप मैनुली अपने हिसाब से अपने फोन की ब्राइटनेस को एडजर्स करिए, देखिए, मीडियम या उससे कम में अगर आप ब्राइटनेस का इस्तमाल करते हैं, तो आपकी बैट ब्राइटनेस का इस्तमाल करिए, उसमें भी एक से वालपेबर आते हैं, इससे भी आप अपनी बैटरी लाइफ को बचा सकते हैं, और फाइनल जो टीप है दोस्तों वह यह कि बहुत सारे ऐसे एप्स होते हमारे फोन में, जो बैक्गराउंड के अंदर आटोमेटिकली आटोमेटिक अपडेट को आफ इससे भी आप अपने बैटरी लाइफ को इंप्रॉट कर सकते हैं, अईसे ही मैंने बहुत सारे और भी वीडियोश बनाया हूं, डिस्क्रिप्शन कमेंट के इंदर में देता हूँ आपको वो सारे विडियोस के लिंग वो भी आप जरूर सी जाकर देखना विडियो बसना है कि दूस्तों लाइक करना मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ तेले नवी ग्रेट डे एंड ओल्वेस कीप स्वालिंग